सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे पीएसयू बैंक के बारे में। पीएसयू, ओके, सो इसको मैं थोड़ा पतला कर लूँ। हाँ, तो पीएसयू बैंक के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और psu banks को मैंने जो है इसका इंडेक्स को एनालाइज करके आपको बताया था क्यों इसमें जो एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। वीडियो अपलोडेड है, आप जा करके देख सकते हो। यहाँ पे आपको भी अपलोड होता हुआ नहीं दिखेगा क्योंकि जब मैं वीडियो को शूट कर रहा हूँ तब वो अपलोड नहीं हुआ है चैनल पर। तो चैनल पे जाओ, आपको ईजिली मिल जाएगा, देख के ही आपको समझ में आ जाएगा। इससे जस्ट पहले वाला वीडियो है, उसको जा करके ज़रूर देखो। या फिर यहाँ पे इसको तो देखो, इसके साथ ही यहाँ पे जो है मैंने यूको बैंक को डिस्कस किया हुआ है। यूको बैंक कहाँ पे डिस्कस किया है, मेरे फर्स्ट चैनल पे यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। अपलोड यहाँ भी नहीं हुआ है क्योंकि जो है मैंने शेड्यूल किया हुआ है इसी वजह से। तो यहाँ पे आपको जो है यूको बैंक दिखेगा, उस वीडियो को भी ज़रूर से जा करके यहाँ पे देखना। दोनों को ही सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मैंने आपको बताया है सुबह को सात बजे आपको जो है यंग स्क्रीनर पे वीडियो देखने मिलेगा एंड शाम को सात बजे आपको जो है UFinance & Me पर वीडियो देखने मिलेगा। तो दोनों को ही सब्सक्राइब कर दो। और इसी तरह से जो है हम पीएसयू के बारे में बात करेंगे, कहाँ पे क्या OPPORTUNITY है क्या नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले दो इंपॉर्टेंट बातें। सबसे पहले तो यार किसी भी तरह का कोई कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं है ना इस वीडियो में, ना कोई भी वीडियो में, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। एंड मैं अपना प्लान जो है, ट्रेड प्लान मैं अपना शेयर कर रहा हूँ कि किस तरह से मैंने क्या सोचा हुआ है। आपको क्या करना है ये आपको पता है, फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछो, पर्सनली रिसर्च करो, थोड़ा सा एनालिसिस करो, उसके बाद आपको जो सही लगता है वही करना, किसी के बातों पे कुछ मत करना। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र के बारे में, या फिर महाबैंक जो है देख सकते हो, महाराष्ट्र बैंक ऐसे करके। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे इसमें आज अच्छी तेज़ी रही, 5.19%। गिरावट भी इसमें बहुत अच्छी हुई थी, 3.86% के आसपास की यहाँ पे गिरावट हुई थी। उसके बाद यहाँ पे आज एक अच्छी तेज़ी में जो है क्लोजिंग हमें देखने मिला। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक इसने जो है हाई यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है। ये जो एक लेवल मैंने जो है बॉक्स यहाँ पे बनाया हुआ है और ये लाइंस कैसे हैं, बॉक्स कैसे है, सब बताऊंगा। इससे पहले थोड़ा वॉल्यूम देख लेते हैं। पहले यहाँ पे जब स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, धीरे धीरे ऊपर आ रहा था, नीचे जा रहा था, ऊपर नीचे, उस टाइम पे वॉल्यूम्स कम थे, अच्छे थे, यहाँ पर भी अच्छे वॉल्यूम्स है। लेकिन जैसे ही देखोगे यहाँ पे मोमेंटम स्टार्ट हुआ, वैसे ही वॉल्यूम्स में कितनी तेज़ी आई है, आप साफ अंतर देख सकते हो यहाँ का वॉल्यूम वर्सेस यहाँ का वॉल्यूम। खैर, अब अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर मैं एंट्री लेता हूँ अराउंड जो क्लोजिंग प्राइस है आज का, यानी ट्वेंटी फोर्थ का क्लोजिंग प्राइस, और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल है इसके लो के नीचे मैंने जो है एसएल रखा हुआ है। कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो मैंने 50 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास जो है एसएल रखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्यों रखा रखा हुआ है, सिंपल कॉन्सेप्ट है, स्विंग लो का एसएल है। आप अब जो है यहाँ पे और एक जगह एसएल रखा जा सकता है, वो कहाँ पे, वो है इस कैंडल के नीचे। ये जो कैंडल है, ग्रीन कैंडल आपको दिख रहा है, जो आज का कैंडल है, इसके जस्ट नीचे, मतलब इसका जो लो बना है कैंडल का लो, उसका थोड़ा नीचे, जो कि अराउंड फोर्टी, यहाँ पे अगर आप लो देखोगे तो 15.15 का लो है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है।
ओके सो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 50.15 का लो है और मैंने जो है 50 पे 49.95 पे जो रखा हुआ है। थोड़ा नीचे आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे कर सकते हो 49.8 के आसपास, आपकी इच्छा बाकी। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ था जब भी कैंडल 5 परसेंट से ज़्यादा का होता है, यहाँ पे कितना का है? 5.19 परसेंट का। जब भी कैंडल 5 परसेंट प्लस होता है तो यहाँ पे आप उस कैंडल के लो के नीचे जो है अपना एसएल रख सकते हो। दोनों एसएल है, आपको जिसमें कंफर्टेबल महसूस होता है आप वो रखना। मैं ऐसा आ, देखो मेरा मेरे दिमाग में दो चीज़ें चल रही है, ठीक है, फिलहाल के लिए। पहला कि मैं इसको एसएल रखूँगा, ठीक है, और यहाँ पे जो है जैसे ही कैंडल थोड़ा ऊपर जाएगा या फर्स्ट टारगेट को हिट करेगा या फिर इस रेंज को ब्रेक करेगा थोड़ा एक दो कैंडल के बाद, मैं जो है तुरंत एसएल जो है यहाँ पे शिफ्ट कर लूँगा। सिर्फ एक या दो कैंडल ऊपर आएगा, मैं एसएल को यहाँ पे शिफ्ट कर लूँगा थोड़ी देर के लिए, सिर्फ एक या दो दिन के लिए मैं एसएल को यहाँ रखूँगा। दूसरा मैं यहाँ से ही एसएल रखना स्टार्ट करूँ। अब दोनों ही चीज़ें जो है लगभग सिमिलर है, थोड़ा सा डिफरेंस है। मैं फर्स्ट वाला फॉलो करने का सोच रहा हूँ। मैं कुछ दिन के लिए एसएल यहाँ रखूँगा, फिर मैं इसको यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगा। ओके, अगर हम बात करें यहाँ पे कि टारगेट्स क्या रहने वाले हैं, तो यहाँ पे जो है सबसे पहले जो है ये लेवल आपको ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट टारगेट आपका जो है अराउंड यहाँ पे रहेगा, सेकंड यहाँ मेरा रहेगा। मेरा फर्स्ट टारगेट ये है, सेकंड टारगेट ये है एंड थर्ड टारगेट कुछ इस जगह पे है, sixty five, sixty one, sixty one point nine five और यहाँ पे फिफ्टी एट पे, मतलब फिफ्टी एट, सिक्सटी टू और सिक्सटी फाइव यहाँ पे। अब आ, किस बेसिस पे मैंने इस चीज़ को चूज़ करा है, तो आपको इसके लिए बहुत पहले जाना होगा। मैं थोड़ा आपको लेकर के चलता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे 2014-15 की बात है, तो इसे मैं थोड़ा सा छोटा कर लूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो है रिजेक्शन हमें देखने मिला है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक जो है तीन बार रेजिस्टेंस आपको सेम लेवल से देखने मिला है एंड रेजिस्टेंस के बाद स्टॉक एकदम से बहुत नीचे चला गया है, ठीक है। एक तरफा मतलब आप मोमेंट आप कह सकते हो बीरिश दिखा करके, पैटर्न दिखा करके नीचे ही जाता रहा। ओके, सो इसलिए मैंने इसको मार्क कर दिया। उसके बाद मैंने जो है ये लेवल मार्क किया है इसको देखकर, ये लेवल मार्क किया है इसके वजह से, ठीक है, इस रेजिस्टेंस के वजह से। एंड जो सबसे ऊपर वाला लेवल है उसको मैंने मार्क किया है इन सबको देख करके, इन सबको एक दो तीन और चार, ठीक है। तो इसी वजह से, और इसके ऊपर जो है अगर निकलता है तो फिर उसके बाद आगे हम बात करेंगे, लेकिन फॉर द मोमेंट इतना ही। वापस आता है यहाँ पे 2021 पहुँच चुके हैं, 2024 में हम आ चुके हैं। ओके, अब यहाँ पे हम फिर से इन्हीं लेवल्स को देख लेते हैं। ये सर वही, ये सब वही मार्क किया हुआ है। ये जो मैं आपको वहाँ पे कह रहा था चार बार रेजिस्टेंस है, वो ये वाला लेवल है, ठीक है। और इसी को ब्रेकआउट करने के बाद एक अच्छा मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। और उसके बाद अगर आप देखोगे ये तीन जो है मैंने टारगेट्स आपको बताए थे जहाँ जहाँ पे रेजिस्टेंस आया था। तो अगर आप देखोगे यहाँ से अगर मैं आपको दिखाऊं, एक सेकंड, इसको मैं यहाँ पे करता हूँ, तो ये जो है लगभग वन इस टू वन है। ये फर्स्ट टारगेट जो फिफ्टी एट का है। अगर आप सेकंड टारगेट पे जाओगे वो लगभग आपका one is to two point one nine, मतलब वन इस टू टू ही आप समझ लो। एंड थर्ड टारगेट वो आपका वन इस टू थ्री आ जाएगा। उसके बाद आप अगर चाहो तो अपने हिसाब से आप ट्रेल कर सकते हो। तो यही कुछ मेरा प्लान रहने वाला है। एंड करते हैं वीडियो को।
लेकिन हाँ, उसके पहले एक और चीज़ मैं आ, ये करूँगा, एसएल को किस तरह से ट्रेल करूँगा वो मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू दे रहा हूँ ताकि एसएल ट्रेल करना आपको भी आ जाए। ओके, सो यहाँ पे अगर आपको आता है नो टेंशन, आप अपने हिसाब से कर सकते हो, अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे जो है मान लो मेरा एसएल यहीं पे है, ठीक है, क्योंकि मैंने कहा था एक दो दिन मैं यहाँ रखूँगा, यहाँ पे रखूँगा, उसके बाद मैं इसको ट्रेल कर दूंगा, ठीक है। अब मेरा एसएल यहाँ पे आ गया, एक दो दिन ऊपर चला गया। उसके बाद जो है जैसे ही फर्स्ट टारगेट अचीव होगा मैं एसएल को ट्रेल करके और थोड़ा ऊपर ले आऊँगा, ठीक है, मान लो इन दोनों के बीच में जस्ट। जैसे ही मेरा सेकंड टारगेट हिट होगा मैं एसएल को कॉस्ट पे ला दूंगा या फिर यहाँ पे ला दूंगा, ठीक है। फिर से जैसे ही मेरा फर्स्ट टारगेट हिट होगा, ये टारगेट हिट होगा, मैं एसएल को कॉस्ट पे या फिर थोड़ा सा उसके नीचे ला दूंगा, ठीक है। जैसे ही मेरा सेकंड टारगेट, ये टारगेट आएगा, वैसे ही मैं एसएल को इस लेवल के पास रख दूंगा 55 के आसपास, ठीक है। और जैसे ही मेरा थर्ड टारगेट हिट होगा उसके बाद मैं जो है कैंडल टू कैंडल ट्रेल करूंगा। कैंडल टू कैंडल ट्रेल करना क्या होता है, मैंने आपको यूको बैंक वाले वीडियो में जो मेरे दूसरे चैनल पे है उसमें बताया हुआ था कि जैसे एग्जांपल के लिए मान लो यहाँ पे कोई ऐसा चार्ट है, ठीक है, एग्जांपल के लिए यहाँ पे लेते हैं। सो ये कैंडल आया, ठीक है, उसके बाद ये कैंडल आया, ओके, ये कैंडल आया, मैंने एसएल को क्या किया, इस इस कैंडल के नीचे लगा दिया। उसके बाद ये कैंडल आया, मैंने एसएल को क्या किया, थोड़ा ऊपर कर दिया या फिर यहीं रहने दिया। फिर कैंडल ऊपर गया, मैंने एसएल को यहाँ पे कर दिया। फिर थोड़ा ऊपर गया, जैसे मान लो यहाँ पे ऊपर गया, एसएल को मैंने यहाँ कर दिया। उसके बाद जो है यहाँ पे मेरा ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया, तो मैं यहाँ पे एग्जिट हो गया। तो इस तरह करके जो है स्विंग को जो है ऊपर धीरे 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 कैंडल टू कैंडल ट्रेल करना या फिर आप स्विंग टू स्विंग ट्रेड ट्रेल करना आप इसे कह सकते हो। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, खुद के लेवल्स खुद ड्रॉ करो, ट्रेड अपने आप से प्लान करो। सिर्फ ये मेरा ट्रेड प्लान एजुकेशनल पर्पज से मैंने शेयर किया हुआ है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं किसी और वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद एंड thanks for watching.